नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं Rebez LS capsule के बारे में। Rebez LS capsule की मार्केट प्राइस लगभग दो सौ रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। Benefit of Rebez LS capsule, gastroesophageal reflux disease, acid reflux का इलाज। गैस्ट्रोफेगस रिफ्लेक्स डिसीज एक दीर्घकालीन और क्रोनिक समस्या है जो अधिक पेट में अधिक एसिड बनने से बनने से होती है। इसको प्रभावी होने के लिए आपको इसे ठीक वैसे लेना चाहिए जैसे आपको बताया गया है। लाइफस्टाइल में उपयुक्त और आसान बदलाव के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। उनमें भोजन के बारे में सोचें जिन्हें हार्टबर्न होता है, उससे बचने की कोशिश करें। आंतों का अल्सर का इलाज भी किया जाता है। आंतों के अल्सर दर्दनाक घाव होते हैं जो पेट या आंतों की अंतरिम परत में विकसित होते हैं। अल्सर के कारण क्या हुआ इसके आधार पर आपको इस दवा के साथ अन्य दवाई दी जा सकती है। इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम का इलाज। इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम आंत की एक क्रोनिक संग दीर्घकालीन समस्या है जो बीमारी है जिसके कारण आमतौर पर आपको दीर्घकालीन प्रबंधन की आवश्यकता होती है। इससे ब्लीडिंग, बार बार होने वाले दस्त, गैस बनना, ऐंठन, पेट में दर्द हो सकता है। आमतौर पर आपकी स्थिति को सुधारने के लिए इसका इस्तेमाल अन्य दवाओं के साथ किया जाता है। जब तक आपका डॉक्टर आपको इसे लेने के लिए कहे तब तक आपको इसे लेते जारी रखें। इससे अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए आपको इसे नियमित रूप से इस दवा का सेवन करने करने और आवश्यकता होगी। इसे लेते लेने के दौरान आपको डिहाइड्रेटेड रहने के लिए फाइबर से भरपूर आहार से तेल या मसालेदार पदार्थ या भोजन से बचे और पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ पिए। Side effect of Rebez LS capsule. इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। Common side effect of Rebez LS जैसे मिचली आना, पेट में दर्द, डायरिया, दस्त, पेट फूलना, गैस बनना, सिर दर्द। इसका इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुमाप की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाई, कुचले और तोड़े। Rebez LS capsule को खाली पेट लेना बेहतर होता है। इसे यूज करने के कुछ खास टिप्स। ये असंवेदनशील दवा और लंबे समय के लिए राहत प्रदान करती है, विशेष रूप से सुबह के समय खाने के एक घंटे पहले ले। अपने डॉक्टर को सूचित करें यदि आपको पानी जैसे दस्त, बुखार या पेट में दर्द होता है और वह ठीक नहीं हो रहा है। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।